इस्लाम में अल्लाह के अलावा किसी की एग्जिस्टेंस को महत्व दे ही नहीं सकते, एक्सेप्ट ही नहीं कर सकते। तो राम को ये लोग एक्सेप्ट कर कैसे ले रहे हैं? और अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हैं कि राम जी थे तो फिर इस्लाम के होने का तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, कोई रीज़न ही नहीं, कुछ नहीं है, क्योंकि आपके फ़िलासफ़ी अलाउ नहीं करती मूर्ति पूजा, और जो मूर्ति पूजा करता है वो काफिर हो जाता है, मुशरिक हो जाता है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि दो तीन टॉपिक्स पे आएंगी और ये उसमें से ही। अगर आपने वो पिछली वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर आई बटन में ऊपर आप देख सकते हैं। आप अगर नए हैं तो मैं चाहता हूँ, जैसे मैंने पिछली वीडियो में बोला कि 90% से ज़्यादा लोग वो हैं जो बिना सब्सक्राइब के देख रहे हैं। अगर आप उनमें से एक हैं तो प्लीज़ अपना कंट्रीब्यूशन सब्सक्राइब करके दे दीजिए, मैं आपसे कोई पैसा नहीं मांग रहा। और दूसरी चीज़ ये, इस पर ये सीक्वेंस का दूसरा टॉपिक है और एक टॉपिक मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ, तो आप उसको वहाँ जाके देख सकते हैं। इस टॉपिक में हम लोग बात करेंगे कि कैसे जो हमारे देश के secular मुसलमान हैं, जिनकी मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, जो वाकई में secular हैं, वैसे जैसे लोग नहीं, आ, जितने बहुत ऐसे हैं जो कहते हैं कि हमें बहुत पड़ी है उस चीज़ की, लेकिन हम हैं नहीं, लेकिन बहुत ऐसे लोग हैं। तो उसी में से कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि राम जी इमाम हिंद हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि वो ये भी कहते हैं कि राम जी की ननिहाल की मिट्टी ले जाना चाहते हैं, वहाँ पे अपना कंट्रीब्यूशन भी देना चाहते हैं। उन्होंने फाइनेंशियली भी कंट्रीब्यूट किया छोटा मोटा अमाउंट, और पहली ईंट लगाने जाना चाहते हैं वगैरह वगैरह, तमाम ऐसे बातें हैं। उन लोगों के लिए मैं ये कहना चाहता हूँ, क्योंकि आपकी इस मंशा पे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन क्या मुझे कोई सवाल का जवाब दे सकता है? चलो सिर्फ सिर्फ भारत है तो इतनी रियायत बनती है, लेकिन क्या कोई इस बात पे सवाल उठा सकता है कि मक्का में हिंदुओं का जाना या नॉन मुस्लिम्स का जाना प्रोहिबिटेड क्यों है? मुझे जवाब दे दो। मेरा सिर्फ एक हम्बल सजेशन, एक रिक्वेस्ट ये है कि वो लोग जो भविष्य में ये कहें, आज जाने के बाद, मतलब 5 अगस्त को या उससे पहले जाने के बाद, भविष्य में ये कहें कि देखो Ram mandir तो मुसलमानों की वजह से बन गया, मुसलमानों का बहुत बड़ा हाथ था, वरना बन ही नहीं पाता। इस इस चीज़ को समझने की कोशिश करिए कि आप कल को 100 साल बाद, 500 साल बाद, 1000 साल बाद कल को ये ना हो, जैसे अभी आपको मैं दिया मिर्ज़ा का एक ट्वीट दिखाता हूँ। उन्होंने कहा कि अमरनाथ को तो ढूंढा एक मुसलमान ने, मतलब यही चीज़ मैं चाहता हूँ, ये चीज़ ना हो।
कश्मीर के मूल निवासी मुसलमान कभी नहीं थे, भारत के भी मूल निवासी मुसलमान कभी नहीं थे। तो अगर कोई ये कहे कि हमारे रिलीजियस प्लेसेस को उन लोगों ने फाउंड किया, और कई चीज़ें ऐसी हैं, अभी मैं एग्जैक्टली बहुत रिसर्च करके नाम नहीं गिना सकता, नाम गिनाने जाऊंगा तो आप लोग कहेंगे तो, तो मैं पूरा वही लेके बैठ गया हूँ कि आ, हिंदू मुस्लिम करना नहीं। मेरा सिंपल बेसिक सा लॉजिक ये है कि अगर आप मन में श्रद्धा लेके जा रहे हैं तो वहाँ जाके कुछ भी करें, उसको भविष्य में आप इस तरीके से ना भुनाएं कि आ, मुसलमान ना होते तो मंदिर ना होता। ये, ये इसकी होने की काफ़ी संभावना है, क्योंकि हम ऑलरेडी रिजल्ट्स देख रहे हैं। क्योंकि जब बन रहा था तब तो आपने बनने नहीं दिया, इन दूसरे लोगों की बात कर रहा हूँ। और अगर इतना ही था तो आप बिना कोर्ट केस किए, बिना लड़े झगड़े आप हमें हमारी ज़मीन दे देते, इतना तामझाम ही नहीं होता। दे देते का मतलब क्या हुआ, हमें आपसे चाहिए नहीं महाराज। दे देते का मतलब ये हुआ कि आप आपत्ति ना जताते, बस। आप रोक नहीं सकते हैं, आप बिल्कुल नहीं रोक सकते हैं। हमें हमारे ही घर में, हमें अगर कोई हमारे कमरे का एक हिस्सा चाहिए किसी पर्पज़ के लिए, तो आप ये नहीं कह देंगे कि हम नहीं देने देंगे। आप बस अड़ंगा मत लगाइए, बस इतनी एक्सपेक्टेशन थी। लेकिन आपने वो ब्रदरहुड नहीं दिखाया उस वक्त, और अब आप नौटंकी कर रहे हैं। लेकिन जो लोग अभी जाने वाने की बात कर रहे हैं वो लोग ऐसे नहीं हैं, उन उन लोगों ने हमेशा सपोर्ट किया, तो मैं उनको क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस करने वाली बात तो ये है, और वो लोग भी एक्सेप्ट करेंगे जो बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करना चाहते हैं Ram Mandir के बनने में और मिट्टी ले जाने में वगैरह वगैरह। दो चीज़ें, पहला, जब उन्होंने कहा कि इमाम हिंद हैं, इमाम क्या होता है? अल्लाह, अल्लाह के बाद प्रॉफिट, प्रॉफिट के बाद खलीफा, खलीफा के कहीं बहुत नीचे जाके इमाम, इमाम जो आपको हर छोटे बड़े मस्जिद में दिख जाएगा। तो राम जी का वो स्तर गिरा दिया। हम राम जी को मानते हैं कि सृष्टि के पालनहार, पूरी धरती पूरी यूनिवर्स के, और अगले ने बोल दिया कि ये इधर उधर के इमाम। ये पह, उन्होंने हम लोग बेवकूफ़ हैं कि हमने इस इन सब उनके इन सब चीज़ों को कॉम्प्लीमेंट समझ लिया कि अरे वाह कितने इसमें। और दूसरी चीज़, इस्लाम में अल्लाह के अलावा किसी की एग्जिस्टेंस को महत्व दे ही नहीं सकते, एक्सेप्ट ही नहीं कर सकते। तो राम को ये लोग एक्सेप्ट कर कैसे ले रहे हैं? और अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हैं कि राम जी थे, तो फिर इस्लाम के होने का तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, कोई रीज़न ही नहीं, कुछ नहीं है। Islam is just a political ideology to capture power, सिर्फ इतनी डेफिनेशन बन के रह जाती है अगर आप राम जी के इतिहास को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो। इस चीज़ को समझिए। और अगर आप कहीं ना कहीं से जानते हैं, उन मुसलमानों के लिए कह रहा हूँ जो सच में दिल से secular हैं, पंत निरपेक्ष हैं, धर्मनिरपेक्ष की बात नहीं कर रहा, तो वो लोग अगर अंदर से ही जानते हैं कि ये थे, इनका पूरा इतिहास था, और वो ये भी जानते हैं कि हमारे पूर्वज हिंदू थे, तो आप फिर से इस्लाम छोड़ क्यों नहीं देते? आप फिर से सनातनी बन जाइए, सब कुछ छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, कोई कन्वर्जन का प्रोसेस नहीं होता हमारे यहाँ, कोई कन्वर्जन, बस आप ह्यूमैनिटी के सारे रूल्स एंड लॉज फॉलो करिए, जिसकी पूजा करनी करिए, जिसकी करनी नहीं करिए, बस बस इतना ही काफ़ी है।
आपको तब भी कोई प्रोसीजर जानना तो आर्य समाज से मिलिए, वो लोग कराते रहते हैं वगैरह वगैरह। तो वो लोग जो बहुत पार्टिसिपेशन दिखाना चाहते हैं, अगर वो एक्सेप्ट कर रहे हैं कि राम जी के लिए हम ये सब कर रहे हैं और राम हैं, राम थे, पालनहार हैं वो, क्रिएटर हैं वो, तो इसका मतलब ये है कि there is no space for Allah. तो आप थाली के बैंगन मत बनिए, दोनों जगह पैर मत फंसाइए, एक जगह रहिए, बस इतना ही कहने का मतलब। क्योंकि आपके फिलॉसफी अलाउ नहीं करती मूर्ति पूजा, और जो मूर्ति पूजा करता है वो काफिर हो जाता है, मुशरिक हो जाता है, और उसके लिए तमाम अलग अलग सजाएं हैं। तो आप देख लीजिए कि आप किस आइडियोलॉजी से आते हैं, बस मेरा यही कहने का मतलब है। और आपकी आइडियोलॉजी अलाउ नहीं करती है, तो अगर आप उस आइडियोलॉजी कभी थे ही नहीं तो आप या तो फिर से सही जगह पे आ जाइए, और या तो आप अगर वो हैं तो आप ये पाखंड करना बंद कर दीजिए। मुझे रिप्लाई का कमेंट में या जैसे भी वीडियो के फॉर्म में इंतजार रहेगा, अगर कोई उन तक शेयर कर सके तो। फिर मिलते हैं अगले में। jai hind, Vande Mataram.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.